Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 31 मई और आज के इस वीडियो में हम 31 मई से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ब्रिटेन ने किस कंपनी की कोरोना वैक्सीन की सिंगल डोज वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो ये भी हाल ही में दी गई है जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन को। अभी सिंगल डोज वैक्सीन क्या है, तो कहने का मतलब है कि जैसे आप लोगों ने अभी लगवाया होगा कोविशील्ड या कोवैक्सीन, तो इसकी अभी तक आप लोगों ने दो दो डोजेज ली होंगी। तो ये जो जॉनसन एंड जॉनसन कोरोना की वैक्सीन है ये केवल सिंगल डोज दी जाती है और इसे ही मंजूरी दे दी गई है ब्रिटेन के द्वारा। तो यूनाइटेड किंगडम सरकार ने हाल ही में जो फार्मा कंपनी है जिसका नाम अभी मैंने बताया है जॉनसन एंड जॉनसन, इसी के सिंगल शॉट को मंजूरी दे दी है और इसी के साथ ब्रिटेन ने चार वैक्सीन को मान्यता दे दी है जो कि इस देश में लगाई जा रही है। ये चार वैक्सीन कौन-कौन सी है? एक तो है यही ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका, दूसरी है फाइजर और तीसरी है मॉडर्ना और अब चौथी कौन बन गई है? जॉनसन एंड जॉनसन। और ये सब इसलिए किया जा रहा है ताकि देश में जल्द से जल्द वैक्सीनेशन का काम पूरा हो सके। यदि हम बात करें ब्रिटेन की तो इसकी कैपिटल है लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग, लेकिन जल्द ही ये अपनी नई डिजिटल करेंसी लाने जा रहा है जिसका नाम क्या होगा? ब्रिट कॉइन। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो ये हैं बोरिस जॉनसन। इसके अलावा यूके और ये जो है फ्रांस, इन दोनों के ही बीच में स्थित है डोवर स्ट्रेट और इंग्लिश चैनल, इसकी भी लोकेशन कुछ यहीं पास स्थित है। अब मैं आप लोगों को यूके से ही रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताती हूँ। बेसिकली हम ब्रिटेन की बात कर रहे हैं, तो जो ब्रिटेन है ये यूरोपीय यूनियन से अलग होने वाला पहला देश है। यूरोपीय यूनियन में पहले 28 कंट्री हुआ करती थी। ब्रिटेन के एग्जिट होने के बाद टोटल 27 कंट्रीज इसमें रह गई है। क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला विश्व का पहला देश ये ब्रिटेन है और ब्रिटेन ने कुछ समय पहले ही ये घोषणा की है कि हम अपने देश में 2030 से, मतलब कि आने वाला जो 2030 है, इसके आते आते तक पेट्रोल और डीजल कारें ये पूरी तरह से बंद कर देंगे। और ब्रिटेन कैबिनेट में भारतीय मूल के तीन व्यक्ति भी शामिल हैं। एक तो है ऋषि सुनक जो कि यहाँ के वित्त मंत्री हैं, दूसरी प्रीति पटेल जो कि यहाँ की गृह मंत्री हैं और तीसरे हैं आलोक शर्मा। अगला है, हाल ही में किस राज्य में काले हिरन की आबादी पिछले छः साल में डबल हो गई है? तो हाल ही में जो ओडिशा है यहाँ ये देखा गया है कि पिछले छः सालों में यहाँ जो काला हिरन है, काला हिरन जिसे आप कृष्ण मृग कहते हैं, इसकी इमेज आप देख सकते हैं, ये वही सलमान खान वाला काला हिरन है। इसी की संख्या ओडिशा में बीते छः सालों में दो गुना दर्ज की गई है। और ये जो काला मृग है जिसे भारतीय मृग के नाम से भी जाना जाता है, ये मूल रूप से भारत और नेपाल में पाया जाता है। इसके अलावा ये भारत में तीन राज्यों का राजकीय पशु भी है, आंध्र प्रदेश, हरियाणा और पंजाब का। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था चीते के बारे में कि भारत में साउथ अफ्रीका से चीता लाया जा रहा है और ये कहाँ बसाया जाएगा? मध्य प्रदेश में जो श्योपुर जिला है, श्योपुर में जो कूनो नेशनल पार्क है, यहाँ इस अफ्रीकी चीते को बसाया जाएगा। साथ ही मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि ये जो चीता है ये विश्व में सबसे तेज़ी से दौड़ने वाला स्तनधारी है। तो यहाँ मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही कि चीते के बाद दुनिया का दूसरा सबसे तेज़ी से दौड़ने वाला जो जानवर है, ये यही काला मृग ही है। एडिशनल तौर पर आप ये भी याद रखेंगे कि आईयूसीएन की कैटेगरी में, यानी कि लिस्ट में इसे लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। हाल ही में एनजीटी ने किस नदी पर मेघदातु बांध में जो निर्माण हो रहा है, निर्माण के दौरान जो उल्लंघन कार्य किया जा रहा है, इसके लिए एक पैनल का गठन किया है। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है। तो इस पैनल का गठन हाल ही में किया गया है इस कावेरी नदी के लिए। और ये जो कावेरी नदी वाला विवाद है, ये तो काफ़ी समय से चला आ रहा था। यहाँ हम बात कर रहे हैं मेघदातु बांध की। तो यदि आप इस मैप को देखेंगे तो ये वाला जो हिस्सा है, ये है कर्नाटक का और इसके इधर ये है तमिलनाडु। तो अभी हम बात कर रहे हैं जिस नदी की, वह है कावेरी नदी। तो कावेरी नदी की ही एक सहायक नदी है जिसका नाम है अर्कावती नदी। तो इन दोनों का जहाँ संगम होता है, इसी संगम पर इस बांध का निर्माण किया जा रहा है और इसका एरिया कहाँ लगता है? तो ये वाला जो हिस्सा है कर्नाटक का, कर्नाटक की सीमा से लगते हुए, मतलब कि यहाँ तक तो है कर्नाटक, इसके बाद तमिलनाडु लग जाता है। यहाँ इस बांध का निर्माण किया जा रहा है और क्या कह के कि इस बांध से हम बैंगलोर में पानी की आपूर्ति को पूरा करेंगे, लेकिन इससे तमिलनाडु को क्या आपत्ति है? तमिलनाडु का ये कहना है कि यदि यहाँ ये बांध बनता है, इस बांध के बनने के बाद जो पानी तमिलनाडु में आता था, ये पानी आना बंद हो जाएगा। बंद तो नहीं होगा लेकिन कम हो जाएगा। तो इसकी शिकायत तमिलनाडु ने किससे की थी? एनजीटी से। एनजीटी जिसे आप नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल या हिंदी में यदि आप कहेंगे तो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण, इस नाम से आप जानते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2010 में। इसका उद्देश्य क्या है? तो देखिए, जो पर्यावरण संबंधी मुद्दे होते हैं इसका निपटारा करना ये होता है इसका काम। स्थापना 2010 में की गई थी और कई बार एग्जाम में ऐसा पूछा जाता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा एनजीटी का क्षेत्रीय कार्यालय नहीं है। तो मैं आप लोगों को बता दूं, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसके अलावा इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं, इनके नाम आप याद रख लीजिए। भोपाल में है, पुणे में है, कोलकाता में है और चेन्नई में है। तो ये पूरा जो मैटर रहा है, इसमें एनजीटी क्या करेगी? एनजीटी ने एक पैनल का गठन किया है जो कि ये चेक करेगा कि मेघदातु बांध पर जो निर्माण होने वाला है इस पर किसी तरह का इलीगल कंस्ट्रक्शन ना किया जा सके। तो ये जो परियोजना है काफ़ी विवादित रही है। 2017 में हालांकि इसे मंजूरी मिल चुकी थी, 9000 करोड़ रुपए इसमें खर्च किए जाने हैं, जिसका मेन पर्पस है कि जो बैंगलोर शहर है इसे पानी का भंडारण और आपूर्ति मिल सके, साथ ही इससे 400 मेगावाट बिजली का भी उत्पादन किया जा सकेगा। लेकिन इस पर तमिलनाडु को क्यों विरोध है, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बता दी है। अगला है, भारत की सबसे बड़ी बुद्ध की लेटी हुई प्रतिमा ये कहाँ स्थापित की जाएगी? तो लेटी हुई प्रतिमा कैसे होती है? कुछ इस तरह से। अभी हाल ही में जो बुद्ध जयंती मनाई गई है 26 मई को, इस मौके पर इस प्रतिमा का उद्घाटन किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के प्रतिबंधों के चलते इसे स्थगित कर दिया गया है। एडिशनल तौर पर आप ये याद रख सकते हैं कि ये जो आप लोगों को लेटी हुई बुद्ध की मूर्ति दिख रही है, ये क्या दिखाती है?
तो बुद्ध का जो अंतिम समय था, जब वे महापरिनिर्वाण को प्राप्त कर रहे थे, मतलब कि जब उनकी मृत्यु हो रही थी, उनकी इस दशा को यह दिखाता है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि बुद्ध की जब मृत्यु हुई थी, उनके मृत्यु की घटना को क्या कहा जाता है, तो इसे महापरिनिर्वाण भी कहा जाता है। इन्हीं की इस मूर्ति का जो उद्घाटन है ये किया जाएगा बोधगया में। बोधगया ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है बिहार में। तो यहाँ से आप कुछ रिलेट कर सकते हैं। बिहार सरकार के द्वारा हाल ही में यहाँ के दो हरित ऊर्जा शहर बनाए गए हैं। एक तो यही है बोधगया, दूसरा कौन सा है? ये है राजगीर। बोधगया और राजगीर जो कि भारत के पहले दो ऊर्जा, दो हरित ऊर्जा शहर हैं। तो बोधगया जो कि स्थित है बिहार में, और इसी बोधगया में बोधि वृक्ष के नीचे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो बिहार से आप और क्या रिलेट कर सकते हैं जो कि चर्चे में रहा है। बिहार का एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है शाही लीची। इसे 2018 में जीआई टैग मिला था और इसे शाही लीची का एक्सपोर्ट किसे किया गया है? ब्रिटेन को। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूली शिक्षा के लिए 8.6 लाख टैबलेट वितरित करने की घोषणा की है? तो शिक्षा में राज्य के स्टूडेंट को बढ़ावा देने के लिए लॉकडाउन के दौरान भी, जैसे आप जानते हैं स्कूल खुल नहीं रहे हैं, तो इस दौरान ये घर बैठे-बैठे इंटरनेट के जरिए अपनी पढ़ाई कर सकें, इसलिए 8.6 लाख टैबलेट जो कि वितरित किए जाने हैं हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। इसकी घोषणा हाल ही में की गई है यहाँ के शिक्षा मंत्री कंवर पाल के द्वारा। यदि हम बात करें हरियाणा की, तो इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट है जो कि अब आप लोगों को रट चुके होंगे, क्योंकि बीते दिनों से हरियाणा का डिस्कशन कई बार आ रहा है। इससे रिलेटेड कुछ करंट के क्वेश्चन हैं, जैसे कि एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में हरियाणा टॉप पर, गुड़गांव से प्रोजेक्ट एयर केयर, करनाल से ऑक्सीजन ऑन व्हील्स और हिसार से एयर टैक्सी सर्विस की शुरुआत की गई है। दो और फैक्ट हैं, प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय लोगों को, मतलब कि हरियाणा के लोगों को ही 75% का आरक्षण मंजूर किया गया है। हाल ही में संपत्ति क्षति वसूली विधेयक, ये उत्तर प्रदेश के बाद अब हाल ही में हरियाणा में भी मंजूर कर लिया गया है। अगला है, हाल ही में खबरों में रहा पासा, पासा यानी कि prevention of anti social activities act चर्चे में रहा है। ये किस केंद्र शासित प्रदेश में पेश किया जाएगा? तो ये पेश किया जाना है लक्षद्वीप में। ये पूरा मुद्दा है क्या, तो इसे हम समझ लेते हैं। तो इसे आप ऐसे समझेंगे कि जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो यूटीज़ होती हैं, यूटी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, इन यूटीज़ में केंद्र सरकार के द्वारा इन्हीं का ही एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त किया जाता है। जैसे कि हम पढ़ते ही हैं कि जैसे कि पुदुचेरी चर्चे में है, तो पुदुचेरी में क्या नियुक्त हुए हैं? उपराज्यपाल कौन है? तमिलिसाई सौंदरराजन। हम कहाँ की बात कर रहे हैं? लक्षद्वीप की, जो कि ज़्यादा बड़ी यूटी तो है नहीं। तो इस लक्षद्वीप में केंद्र सरकार ने अपना एक एडमिनिस्ट्रेटर बैठा कर रखा है। अब इसे आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि राज्य में, राज्य में जो पद राज्यपाल का होता है, जो काम राज्यपाल करता है, सेम वैसे ही जो यूटी है, मतलब कि इस लक्षद्वीप में सेम वही कार्य है एडमिनिस्ट्रेटर का, जो अपनी रिपोर्ट डायरेक्ट केंद्र सरकार को सौंपता है।
अब यदि आप लोगों को याद होगा, हालांकि ये मैंने करंट में नहीं बताया था तो यहाँ बता देती हूँ कि लक्षद्वीप में यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं इन्होंने एक बिल लागू किया है। बिल का नाम क्या है? लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण अधिनियम 2021। ये बिल लाया गया है जो कि काफ़ी विवादों से भरा रहा है। ये बिल है क्या? तो इस बिल के आने के बाद लक्षद्वीप में जितने भी डेवलपमेंट के कार्य होंगे, जैसे कि रोड बनाना होगा, पुल बनाना होगा, जितने भी डेवलपमेंट के कार्य या आप कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन के कार्य होंगे, ये इसी लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण अधिनियम के तहत किए जाएंगे। अब यहाँ से सवाल ये बनता है कि मान लीजिए लक्षद्वीप में जब डेवलपमेंट का कार्य और कंस्ट्रक्शन का कार्य होना है, इस पर लोग विरोध क्यों जता रहे हैं? क्योंकि ये अच्छी ही बात है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन होगा तो होटल बनेंगे और जितने भी मतलब कि टूरिज्म को बढ़ाने वाले कार्य किए जाएंगे तो यहाँ से तो इनके लोगों का ही फायदा होगा। तो यहाँ के लोग विरोध कर क्यों रहे हैं? इसका एक रीज़न है। ये जो बिल लाया गया जिसके बारे में अभी मैंने बताया है, इसमें एक नियम की बात की गई है। नियम ये कहता है कि जब ये डेवलपमेंट का कार्य किया जाएगा लक्षद्वीप में, तो इस बीच यदि किसी की ज़मीन आड़े आती है तो उसका अधिग्रहण कर लिया जाएगा लक्षद्वीप की सरकार के द्वारा, जिस पर लोगों ने आपत्ति जताई है। अब यहाँ से सवाल ये बनता है कि इस बिल के विरोध में लोग क्यों उतर आए हैं? क्योंकि ये अच्छी ही बात है ना कि ये बिल लाया जा रहा है, लक्षद्वीप में कंस्ट्रक्शन होगा, डेवलपमेंट होगा, होटल्स बनेंगे, तो यहाँ टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। यहाँ के लोग विरोध कर क्यों रहे हैं? तो इसका एक रीज़न है। देखिए, ये जिस बिल की मैंने आप लोगों के सामने बात की है, इसमें एक नियम ऐसा भी है जो कि ये कहता है कि जब लक्षद्वीप में ये कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट का कार्य चलेगा तो इस डेवलपमेंट के बीच में यदि किसी व्यक्ति की ज़मीन आती है तो उस ज़मीन का अधिग्रहण यहाँ की सरकार के द्वारा कर लिया जाएगा, जिस पर लोगों ने आपत्ति जताई है कि हम ऐसा नहीं करने देंगे और इसी को लेकर के विरोध शुरू हो चुका है। तो इसी के लिए ये पासा अधिनियम लाया गया है, prevention of anti social activities act. तो ये जो पासा अधिनियम है ये प्रशासन को बिना किसी सार्वजनिक प्रकटीकरण के किसी व्यक्ति को एक साल की अवधि तक के लिए जेल में रखने का अधिकार देती है। तो ये रिलेटेड है लक्षद्वीप से। केरल की जो राजधानी कोचिन, इससे दूरी में यदि आप देखेंगे तो ये है कावरती, जो कि 404 किलोमीटर दूर है। कावरती जो कि लक्षद्वीप की राजधानी है। हालांकि लक्षद्वीप से रिलेटेड एक और करंट का क्वेश्चन है जो कि आप याद रख सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जैविक खेती लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? सिक्किम। आप लोगों को रटा हुआ है। सिक्किम के बाद भारत का ऐसा दूसरा राज्य, राज्य नहीं हम यूटी ही कह सकते हैं, ऐसा दूसरा स्थान जो कि 100% जैविक खेती लागू करने वाला बन गया है, यह लक्षद्वीप ही है। अगला है, हाल ही में किस आईआईटी ने इमारतों में स्वचालित जलवायु नियंत्रण के लिए स्मार्ट विंडो मटेरियल लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में लॉन्च किया गया है आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं के द्वारा। अब ये है क्या? तो ये जो सारी लंबी चौड़ी चीज़ें लिखी हैं इसे मैं आप लोगों को एकदम शॉर्ट में बता देती हूँ। ये जो विंडो का मटेरियल है, कहने का मतलब है कि जिस मटेरियल से ये विंडो का निर्माण किया जाएगा इसमें उत्कृष्ट धातुओं का इस्तेमाल किया गया है। उत्कृष्ट धातु कहने का मतलब है कि जैसे तांबा हो गया, इंडियन टिन ऑक्साइड, इन सामग्री का उपयोग किया गया है क्योंकि ये सस्ती भी पड़ती हैं। और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, मतलब कि चर्चे में ही क्यों आया है? तो ये जो स्मार्ट विंडो होगी ये टेम्परेचर को, मतलब कि जो घर के बाहर का टेम्परेचर होता है, इसे कंट्रोल करने में हेल्प करेगी, गर्मी की मात्रा को ये नियंत्रित कर सकेगी।
तो इसी पर्पज़ से इस तरह की जो स्मार्ट विंडो है, स्मार्ट विंडो को बनाने वाली ये जो सामग्री है यानी कि मटेरियल जो कि डेवलप किया है आईआईटी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं के द्वारा। यदि हम बात करें आईआईटी मद्रास की, तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि इसी आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं के द्वारा हाल ही में भारत की पहली थ्री प्रिंटेड हाउस ये डिज़ाइन किया गया है। आईआईटी दिल्ली, तो जो डेंगू होता है, दो घंटे में डेंगू टेस्ट का पता लगाने वाला एक डिवाइस ये इसी आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं के द्वारा डेवलप किया गया। हाल ही में वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया गया? तो ये 28 मई को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाए जाने का मेन पर्पस है कि दुनिया भर में भूखमरी से ग्रस्त 820 मिलियन से अधिक लोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके, क्योंकि कुछ समय पहले ही जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, ये दिसंबर 2020 की ही बात है, इसमें 107 कंट्रीज़ में भारत की 94 रैंक है, मतलब कि उतनी अच्छी स्थिति नहीं है। और कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को एक और रिपोर्ट बताई थी जिसमें कि ये कहा गया है कि भारत में प्रति व्यक्ति 50 किलोग्राम खाना पर ईयर ये वेस्ट जाता है। वेस्ट जाता है कहने का मतलब है कि वो खाना थाली में छोड़ दिया जाता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि जो लोग रेस्टोरेंट जाते हैं उनका स्टेटस डाउन ना हो जाए करके वो जो खाना बच जाता है उसे प्लेट में ही छोड़ देते हैं और छोड़ करके आ जाते हैं। अब वो खाना कहाँ जाता है? वेस्ट में जाता है और उसी खाने के लिए लोग दाने दाने को तरसते हैं। इसकी वैल्यू नहीं होती, जिसके कारण भारत में भरपूर मात्रा में इसका वेस्टेज होता है। तो हंगर इंडेक्स में भारत की उतनी अच्छी रैंकिंग नहीं है। इसी के प्रति लोगों को अवेयर करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट है पच्चीस मई, क्योंकि इस दिन मनाया जाता है वर्ल्ड थायराइड डे। हाल ही में चर्चे में रहा टाइग्रे, ये किस देश में स्थित एक शहर है? तो इसके बारे में मैंने आप लोगों को बता रखा है कि हाल ही में जो अमेरिका है इसके द्वारा दो कंट्रीज़ पर बैन लगाया गया है। एक तो यही है इथियोपिया, दूसरी है इरिट्रिया, जिसमें कि ये जो टाइग्रे राज्य है जो कि स्थित है इथियोपिया में, और इथियोपिया के जो प्राइम मिनिस्टर है अबी अहमद अली, इनके द्वारा इस टाइग्रे में सेना का आक्रमण करवाया गया था, जिसमें कि हज़ारों लोग मारे गए थे। सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी है और यहाँ से लोग पलायन भी करने लगे हैं। ये वही अबी अहमद अली है जिन्हें 2019 में शांति के लिए नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो अब यदि हम बात करें इथियोपिया की, ये है इथियोपिया और ये है हॉर्न ऑफ अफ्रीका का हिस्सा। इथियोपिया की राजधानी है अदिस अबाबा, करेंसी है इथियोपियन बिर। जिस टिग्रे स्टेट की हम बात कर रहे हैं ये इथियोपिया के अंतर्गत ही आता है। टिग्रे में जिसके द्वारा, मतलब कि जिस पार्टी के द्वारा टिग्रे में प्रशासन किया जाता है, इस पार्टी ने इथियोपिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं अबी अहमद अली, इनकी पार्टी में शामिल होने से मना कर दिया था, जिसके बाद से इन्होंने इसी टिग्रे में सेना का आक्रमण करवाया और उधर से इरिट्रिया जो है इसे भी कह दिया कि आप भी आक्रमण करो। टिग्रे स्टेट बीच में फंस गया और ये इसका शिकार बन रहा है, जिसके कारण ये चर्चे में आया है।
ये क्वेश्चन रिवीजन के लिए रखा गया है। हाल ही में किस चक्रवात ने, हाल ही में किस देश ने चक्रवात का नाम यास रखा है? यास चक्रवात जो कि चर्चे में रहा है, इसका नामकरण किया गया है ओमान के द्वारा। ओमान जो कि भारत का एक अच्छा मित्र भी है, मिडिल ईस्ट एशिया के अंतर्गत ये आता है। ओमान की राजधानी है मस्कट, करेंसी है ओमानी रियल। ओमान से यदि आप आगे जाएंगे तो ये है यूएई। यूएई कल चर्चे में रहा है क्योंकि हाल ही में यूएई गवर्नमेंट के द्वारा जो बॉलीवुड अभिनेता है संजय दत्त, इन्हें गोल्डन वीज़ा जारी किया गया है। गोल्डन वीज़ा मिलने के बाद जो संजय दत्त है ये 10 साल तक यूएई में रह सकते हैं। और आगे जाएंगे तो यहाँ है ईरान। ईरान का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है फरजाद गैस फील्ड। इस प्रोजेक्ट से हाल ही में भारत को बाहर किया गया है। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में एस्मा कानून किस राज्य ने लागू किया है? इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.